कि असलाम अलेकुम गैज तो सुबह के अभी आठ बज़ रहे हैं और आज के दिन संड़े है तो आज तो कुछ ज्यादा काम होगा नहीं है कि देखते हैं अभी चलो देखते हैं फैद सो रहा या फिर जाग रहा है कि चुप चुप देखो यार क्या कर रहा बंदा सोके उठीया है कि अरे यह तो वहां भी खोल के रुका है कब जेगा है कि इधर हाई कर दो पहल कि कब जगा बताओ याद है ओ देखो कौन आया और यही गेट खोलता है मैं अगर प्राख से खोल दू तो फिर लड़ाई हो जागी हम दोनों में कि आराम से आराम से आज कहीं चलना है मॉल चलेगा कौन से मॉल कौन से मॉल आ है बड़ा मॉल सिटी सेंटर हाँ एस्कूल नहीं जाएगा मेडम आ रही है पढ़ाने आ रही है मेडम पढ़ेगा अब अब सुबह जगा है और सीन ऐसा है ना यार कि मॉल के नाम पर जब भी बोलो तो यह जाने के लिए क्या कर रहा है इधर उदर सो रहा है बहुत सरारती है और यह ना स्कूल कैसे जाता है जब भी बोलेंगे मॉल चलना है तो फिर चला जाएगा अब बाय बोलेंगे तो महीं लेंगे मॉल यह जब भी बोलेंगे तो बोलता है चलो फिर तो चलेंगे मॉल तो मिलते हैं ना वीडियो देशने के लिए आया था कि अंकल कैसा इस पर फिक्तर हजा है कि अट बजिए ना तू अब सुटकि अब तुम्हें बहुत पसंद और अटाओ कि अच्छे बनाओ कंट्नी बनाओ यह हाँ झाल पॉल आप इस नाम युट्ट के था अप्लिकेशन कौन डॉट किया था ये पॉन की यह दाउलोड नहीं बताओगे कौन की यह दाउलोड तुम ऐसे करना लाइक कीजे करो तो अभी हमने नहा लिया है और अब निकलेंगे मॉल के लिए और मेरे शाद फैद है और ये भी जाएगा मॉल कहां चलोगे मॉल जाओगे हां मॉल जाओगे हां मॉल जाओगे हां लाव इधर दा चलो जा जल्दी से रेडियो जा इधर देखो छोड़ देंगे फिर जिंस ने पर नेगा इसी पर चलेगा और ये ये क्या खेल दे मामे जिंस ने पर नाई पापा को बोल दो तो फाइनली गाइज हम लोग घड़ से निकल गए और अभी चलते हैं मॉल और फेहद भी रेडी हो गया गाइज तो अभी हम लोग पूरा फैमली के साथ मॉल जा रहा है आज सो गई चलो वहां पे चलते हैं और फिर देखते हैं कि अब खुलो अब को अब कि अब खुल गया जाओ मॉड़ ग्रॉब सबस्ताश के संब स्क्राव से ब्लादेर डंज मक्वेश और रहरें प्लेक्राइज मॉड़ प्लेड़ेंटे फिरसे लिएश चैन्याव But I'm here to play it now I don't wanna cry again Even if I lose a friend You say you had good intent when you hurt me You do it all again, that's all this to me I don't wanna try anymore Yeah, I want you to walk at your door in the morning Said that it wasn't planned when you hurt me You do it all again, that's all this to me You do it all again, that's all this to me, oh no And I don't wanna cry again Even if I lose a friend You say you had good intent when you hurt me You do it all again, that's all this to me I don't wanna try anymore Yeah, I want you to walk at your door in the morning Said that it wasn't planned when you hurt me You do it all again, that's all this to me I wanna go back in time To when things were easier Before it got all complicated Oh Your food was the 9131597 Things were easier Before it got all complicated Oh Just give me the strength to move on Cause I don't really wanna Fahad, look here Fahad, look here That's what You do it all Oh It's Get ready Give me the rails A few A few We, we You You पाइसे ले लो ताहां पर उठालो उठाओ था दोनो उठाओ देखें क्या लिया देखाओ देदो दो इधार वह क्या लिया हाथ में तो गईज अभी मॉल में है और फैद के शाथ है तो देखते हैं फैद को क्या क्या लिया बता दो और क्या लेना है और कुछ नहीं लेना है तो फिर चलो घुमते हैं झाल उस्ज़य करें सिभेशा कि के नहींद पॉर्च आड़ पॉर्च षद्स में हां घह कर भाकर सान्यव है गरिंग और में नेको पहते理 मामी का है इधार इधार लाव लाव मैं जोड़ दो लाव जोड़ दो बाइस साइकल ये लो जोड़ दी ये लो चलो उसे वेटर ले गए दख भी ले लेली, तुमरा लेली अगे अगा ना कि स्वापिंग का मूट नहीं था लेकिन मौल में बहुत सारा आइटम नहीं मिले आहिसा बीग बजाश आना परा और गैज आप चलते हैं घर स्वापिंग लगबक कम्प्लीट है तो फैनली गैज हम लोग मौल से आगे और हम लोग लगबक गह दें 12 बच के 5-6 मिनट पहले हम लोग मौल के लिए गये थे और अब ही तक्रीबान 5 बच के 10 मिनट हो रहा है और 4-5 गंटा आज हम लोग मार्केट में इंज्वाए किये वैसे आज कुछ खास प्लान नहीं था मौल में कुछ खरीदने का फिर भी फहत जो है वो काफी ज़्यादा जित करने लगा ट्वाइब अगरा खरीदने के लिए तो गईज वहाँ पे कुछ हम लोग थोड़ा सौपिंग होगा अभी किये तो कुछ इस तरीके का आज का संडे हम लोगा जो है वो एक्स्पेंड हुआ तो आज के ब्लॉग में गाईज बस इतना ही उमीद है ब्लॉग सायद आपको पसंद आएगा और हमें लगता है कि कंटिनीव जो है हम अपने चैनल पे ब्लॉग लाते रहेंगे डेली लाइप से रिलेटेड जो आपको शायद बहुत जादा पसंद आए और फायद के बारे में बहुत सारे लोग कमेंट किये थे कि ब्लॉग उसके साथ लाओ बहुत अच्छा लग रहा है तो गैज मैं खोसिस करूँगा कि फायद के साथ ब्लॉग लाओ जो आप लोग बहुत पसंद करते हैं तो दबा के लाइक करो और बताओ यार कि क्या नेक्स्ट ब्लॉग जो है हम फायत के साथ बनाए या फिर खुद सिंगल बनाए या फिर कहीं मार्केट उगर आपको ले जाकर दिखाऊ तो भाई कमेंट करोगे तो समझ में आगा कि हमें ब्लॉग कैसे बनाना चाहिए आप लोग कैसे ब्लॉग को पसंद करते हो